रायपुर करचुलियान थाना अंतर्गत बेवहरा गांव में दिनांक 2 अगस्त को गांव के ही कुछ दबंगों ने दिन दहाड़े धारदार हथियार से पूरे परिवार पर हमला कर दिया, जिसमें बुजुर्ग चंद्रशेखर मिश्रा एवं उनकी बहू नीता मिश्रा गंभीर रूप से घायल हो गई। घायलों को आनन फानन में रायपुर थाना लेकर गए, जहां पर पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर तत्काल गंभीर रूप से घायल ससुर एवं बहू को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र रायपुर करचुलियान पहुंचाया। डॉक्टरों ने दोनों घायलों की हालत गंभीर देखकर संजय गांधी हॉस्पिटल रेफर कर दिया, जहां पर उनका इलाज जारी है। महिला नीता मिश्रा के सिर पर गंभीर चोट होने के कारण उनकी हालत चिंताजनक बताई जा रही है। पीड़ित परिवार का कहना है कि दोषियों द्वारा लगातार उन्हें डराया धमकाया जा रहा है, केस वापस लेने के लिए कहा जा रहा है। केस वापस न लेने पर पीड़ित परिवार को जान से मारने की एवं झूठे केस में फंसाने की धमकी भी लगातार दी जा रही है। इस घटना से पूरा परिवार दहशत में है।
आपका क्या नाम है और ये पूरा मामला क्या है?
मेरा नाम योगेंद्र कुमार पाठक है। ये मेरा साला है। इनके पिताजी का नाम अजय मिश्रा है। ये इनके घर में जो अर्चना पटेल है, वो इनके कर्ता ली हुई थी खेत में तो इनके घर में आना जाना इन दोनों आदमियों का लगा रहता था। इसके बाद इसके जो कर्ता लेने वाली अर्चना पटेल है, उसके जेठ और देवर दोनों आदमी उसको अपने भैया को, भैया बोलते हैं, भैया को धमकी दे रहे थे कि उनके यहाँ मत जाओ, उनका कर्ता मत लो। वो लोग पहले से इन लोगों के ऊपर रंजिश थे, गुस्सा थे, गाली गलौज पहले से भी दो दिन पहले से ही दे रहे थे। तो ये अपने बब्बा को और मम्मी को स्वयं लेके जा रहे थे मनगवा दवाई कराने के लिए। तो अर्चना पटेल रोक ली, रोकने के बाद बोल रही है कि ये लोग आप लोगों को गाली दे रहे हैं तो आप समझौता करवा लीजिए। समझौते के लिए मम्मी और बब्बा और शुभम तीनों आदमी समझौते के लिए वहाँ पे रुके। समझौता करते करते उन लोगों ने इनको गाली देना चालू कर दिया। गाली देने के बाद इनके ऊपर डंडे प्रहार किए। ये देखिए इनके गले में चोट आई है, दवा भी करवाए संजय गांधी में में। इसके बाद इनकी मम्मी बचाव के लिए अपने बेटे के पास गई कि हमारे बेटे को मत मारो, ये बच्चा बेहोश हो गया। तो उन लोगों ने घर में रखे हुए लोहे के डंडे से मम्मी के सर में प्रहार किए, जिससे उनका सर फट गया। उसके उनके सर में अठारह ठो टाँके आए हैं। फिर उसमें सरिया लिए, सरिया से फिर मम्मी को मारे। मारने के बाद मम्मी जब बेहोश हो गई, बब्बा गए बचाने के लिए तो बब्बा के पीठ में मारे, हाथ में मारे। मारने के बाद जब बेहोशी अवस्था में माँ को उनको देखे तो उनको घसेल के ज़मीन में फिर उनके ऊपर प्रहार किए। ये फिर गांव में गुहार लगाई, गांव वाले आए, पुलिस को फिर कंप्लेन किया गया तो पुलिस आके वारदात में दो घंटे के बाद वारदात के पास पहुंची पुलिस। वहां से इनको रायपुर थाना में लेके आया गया। रायपुर थाने में लेके मेडिकल कराया गया। मेडिकल कराने के बाद कंप्लेन की गई। कंप्लेन करने के बाद हमारी कार्रवाई चालू हो गई। चालू हुई तो गवाहों को धमकी देना चालू हो गए। चालू हुआ और वहाँ से गवाहों को धमकी दे के मारने की धमकी दे रहे हैं रास्ते में।
आप पे उस दिन हमला किन किन लोगों ने किया?
राजेश पटेल ने अशोक पटेल ने रामानंद रा, राम प्रकाश।
इनमें से अभी आ, कितनों के ऊपर एफआईआर हुई है? कौन कौन जेल में जिनके ऊपर कार्रवाई हुई है?
इन चारों अपराधियों के ऊपर कार्रवाई की गई है। कार्रवाई करने के बाद अशोक पटेल को Rewa में जेल में डाल दिया गया है। तीन अपराधी फरार हैं जिनके ऊपर कार्रवाई की जा रही है। हमारी निवेदन ये है रायपुर थाना हमारे जो अधिकारी हैं कि हमारे कार्रवाई को आगे किया जाए, उसमें जांच पड़ताल की जाए, क्योंकि हमारे गवाहों को हमारे अपराध बोलते हैं ऊपर जो आरोप लगाया जा रहा है, गवाहों को धमकी दी जा रही है कि आप लोग
ये धमकी आपको कौन दे रहा है?
क्योंकि ये विजय और ये जयलाल उर्फ़ पांडे और ये दीपू ये बोल रहे हैं कि अगर तू गवाह वो अपना केस वापस ले ले नहीं तेरे को मैं जान से मार दूँगा बाकी की छिहत्तर लगा देंगे तेरे ऊपर।
हाँ जी जी मैम।
अच्छा उल्टा आप पर केस करने के लिए बोल रहे हैं।
जी मैम, हमारे ऊपर केस करने के लिए बोल रहे हैं। वो लोग कार्रवाई के लिए आवेदन भी लगाए हुए हैं, जिसमें हम लोगों, इन लोगों का, बच्चों का किसी का भी हाथ नहीं है तो अपराधी के तौर पर इनको सज़ा कराने के लिए इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। जांच पड़ताल के लिए लोग चारों तरफ से दबाव दिया जा रहा है। हमारे गवाहों को भी धमकी दी जा रही है।
आपको क्या धमकी मिल रही है?
मैम, धमकी हमको ये मिल रही है कि सामने वाली जो अपराध करने वाले जो थे उनके तरफ के जो सदस्य हैं वो बोल रहे हैं कि आप हमसे समझौता कर लीजिए, जो हो गया वो केस को रफा दफा कीजिए। उसके लिए हमें पैसे देने के लिए बोला जा रहा है कि आप पचास हज़ार, डेढ़ लाख रुपए जो भी है आप हमसे ले लीजिए, केस को हटा दीजिए। हम लोग उस केस को मना कर दिए कि हम नहीं लेंगे वापस केस, तो हम लोगों को अपराधी घोषित करने के लिए केस कर रहे हैं वो लोग और बोल रहे हैं कि छिहत्तर का केस लगा देंगे, हम आपको धमकी दे रहे हैं, रास्ते में कहीं भी मिलोगे तो हम जान ले लेंगे तुम्हारी, ऐसा वो लोग हम लोगों को बोल रहे हैं।